वित्रों मैं अम्रेश कुमार शवास्तों नौचेटना यूप्ट्यू चनल में आपका स्वागत करते हैं आज अपन भारत माँ के ऐसे सभूत के बारे में बात करेंगे जिसका नाम आज भी खेल जगत में विश्व में विख्यात है उसके इतने रिकॉर्ड हैं कि आज भी कोई उस रिकॉर्ड की बराबरी नहीं कर पाया जिहां अपन मेजर ध्यान चंड जी के लिए बात करेंगे यह हौकी के जादूगर कहलाते थे और इन्हों ने उसक्त हौकी की प्रसिद्धी पाई जब भारत सतंतर नहीं हुआ था और भारत में बहुत बुरी स्थिती थी फानेशली यह जो होगी का मैच खेलते थे या प्रेक्टिस करते थे तो इनके पास ना तो ड्रेस हुआ करती थी और ना जूते होते थे यह नंगे पैर खेला करते थे इनका एक अपने आप में तिहासे नोंने एक हजार गोल मारे हैं जो कि आज भी एक विश्वर रिकॉर् प्राबरी आज तक कोई कर नहीं पाया है इन द्यांचंद जी ने तीन बार ओलम्पिक गोल्ड इंडिया को दिलाए और अपन कह सकते हैं कि यह इनका जीवन ही होकी में था और इनका आखरी तक इनका होकी में ही रह यह जमनेजाद होकी प्लेयर नहीं थे इनके जो इनकी ज संगर्ष और संकल्प और प्रतिस्था अर्पित की और इन्हों ने उस मुकाम को पाया अपनी इस मेहनत के कारण जो आज भी कायम है द्यांचंद जी का जनम 29 अगस्त 1905 में प्रयागरास में हुआ था और यह एक छत्री परिवार्स में थे या राजपूत परिवार में से थे इनका जनम और इन्हों ने 1926 में अपने नोक्री में आए तो 1926 से 1948 तक इनके हौकी का सुन यूक कहा जा सकता है भारत का भी हौकी का सुन यूक कहा जा सकता है उसके इन्हों ने रिटार्मेंट ले लिया 1956 में जब भार सुतंत हो गया तो इनको पद्म भुष्ण से विभुषित किया गया और इनकी एक उपलब्दी थी जब ये 1926 में भरती हुए 1927 में इनको लांसल नायक बना गया उसकी होगी को देखते हुए 1932 में इनको नायक बना गया पिर 1937 में ये कप्तान बने एवं सुवधार बने उनीस सो ते तालीस में ये लेटिनेंट बने और 1948 में कप्तान बनने के बाद ये मेजर बनाएगा आखरी में जब ये रिटायर हुए तो ये मेजर थे आप सुनके ताजिव करेंगे कि जब ये होकी खेलते थे तो लोग इन चूम्बग लगा है इसलिए हो की जो बॉल है हो गी श्टिक से छूडती नहीं है अलंक में एक बार यह हला मचा तो उनकी की तोड़के दिखे गई कि इसके इंदर ऐसी क्या चीज है तो उसके अंदर कुछ भी नहीं निकला तो मेजर धाशड जी ने वोला कि आप मुझे कोई भी होगी देती जिए खेल की दिखाऊंगा वो फिर उसके बाद वो उसी दूसी होगी जो उनको दी गई उससे वो खेले उन्ने सो चब्विस में इनने उन्हें पहले अंतराश्ची मेच न्यूजिलेंड से खेला और 21-0 से भारत को जीत दिलाई उस सिरीज में कुल 21 विदे हुआ और बहुत लंबी लीड से विदे हुआ दो मैच जो थे वर्षा कारण रद हो गए अपन कह सकते हैं कि इनका जो विजय अभियान था वो कभी भी रुका नहीं कभी भी टूटा नहीं 1932 में भी इसके बाद श्रिलंका से खेले और इन्होंने पहला मैच 21-0 से जिजता अपन कह सकते हैं कि खेल के मैदान में यह गोल करने की जड़ी लगा दिया करते थे उनने सो पैतीस में उसके बाद यह फिर न्यूजिलेंड गए और ननचास मैच खेले और ननचास में से अटाली समय जीते एक मैच वर्षा के कारण रद कर दिया गया उनने सो नन जो किर्केट के महान खिलाडी माने जाते हैं किर्केट के भगवान कह जाते हैं वह इंसे मिलने के लिए आए और उनका मैच देखा है और उससे बहुत ज्यादा प्रभावित हुए और उन्होंने उनको कहा कि जिस तरीके से आप होगी के ज्यादू का रहो आपका सम्मान है और बहुत जादा नहोंने उनको इस वक्ट बहुत सृतंतर नहीं हुआ था बहुतियों की इस्तिती बड़ी द्यनिय थी उसको देखते हुए उनको जो मान सम्मान दिया गया उससे भारत वाच्रीयों का सरह हमेशा हमेशा के लिए उड़ घा इसी तरीके से जर्मन में एक वा जिर्मन कि अनिए जर्मन अलुछंटेदेन के लिए घर्मन की गण प्रेम भारत लिए मैं मुझेजए लिए ज्यूद्थY इन एक बंश खेल जगत में इनको कई सम्मान दिया गए 1956 में इनको पद्म हुशन दिया गया अर्जुन आवाट दिया गया दुरोन अचार आवाट दिया गया और इनको ऑलम्पिक महन आज़ श्यतावदी कहा गया और इनका। जिस धनतर छिवस्ट में मनगे जाता है। वियाना में इनकी एक स्टेचु लगी जो जिसके चार हाथ या जो उपे हाथ हों में हॉकिय है। बने उसका जो इशारा है वो इस तर्जीख इसे है Susquake सिखके होके इनके चाहर आते होरjuna के हुटी ढोगता हिए उसलिए इनको कोई चुफू नहीं पाता है इस तर दिए से इनके कई करत्यों है ऐसे आज अपना चैरह भारतवाज़ी होने के कारण गर्ब से हमीशा इनके नाम से उंचा हो जाता है और मैं कलपना करता हूं कि भारत में ऐसे सब्सक्राइब और पैदा हूं और भारत मां गौर्णरवाज होती रहें धन्यवादी बित्रों अगर मेरा ये यूटीब चैनल आपको पसंद आया तो करें लाइक करें सब्सक्राइ कर दो कर दो आपको